हालो काईज, वेलकम डूटेकी आसर यूट्यूब चनल और गैस रियलमी जीटी सिक्स्टी स्मार्टफोन के बारे में आप सभी को पता होगा पच्छी से तीस अजार पे की केटिगरी में वन अफ ती बेस अल्टोंडर स्मार्टफोन है अब फाइनली वीवो इसको कमपीट करने के लिए अपना नया फ्लैक्शिप किलर स्मार्टफोन वीवो T3 अल्टरा को कुछ ही दिनों में इंडियन मार्किट में लाँच करने वाला है तो आज की स्टुडियो में करेंगे यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन का कमपाज़न एन एक्जेक्ली में आपको पताऊंगा दोनों में से कौन सा बढ़िया स्मार्टफोन है कौन से यूजर को कौन सा स्मार्टफोन सेलेक्ट करना चाहिए एन अपने ओन इस उपिनियन भी शेयर करने वालो तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते है तो फ्रेंज वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं चलिए कमपाजन को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन की प्राइस पॉंट के साथ में तो दोनों स्मार्टफोन का जो बेस लंड है 8GB RAM, 128GB से स्टार्ट होता है यह दोनों का जो रियल प्राइस पॉंट है वो आराउंड आपको 31,000 उपीस के आसपास देखने को मिलता है T3 Ultra तो अभी कुछ दिनों में लॉंच होगा लेकिन उसका जो एक्सपेक्टेट प्राइस पॉंट है वो आपको 31,000 उपीस ही बताएगे लेकिन अगर आप ओफर में देखोगे तो रियल में GT60 काफी चीप में मिल जाता है 26,000 उपीस में इजीली नॉर्मल सेल में भी आपको देखने को मिल जाता है तिबकि जो अपकमिंग वीवर T3 Ultra स्मार्टफोन है बताएगे अरण 28,000 उपीस के आसपस आपको ओफर लगा के देखने को मिलने वाले चलिए आप कमपाजन को स्टाओट करते है स्टाओट करते हम यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के बिल डिजाइन और फर्स्ट लुक के साथ में तो दोनों में यहाँ पर आपको कर्वी बैक वाला डिजाइन देखने को मिलेगा डूल कैमरे का सेटप है, फ्लैश है, कैमरा लियाउट डोनों में थोड़ा अलग सा देखने को मिलता है यह परसनल चॉइस आपको रियल्मी का डिजाइन बेटर लगा यह वीवो का डिजाइन बेटर लगा, मुझे पताना नीचे कमेंट्स में डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन पर यहाँ पर आपको 6.7 18 इंच का एक 120 हर्ट सी फेशेट के साथ में का वामलेट डिस्प्ले मिलता है दोनों स्मार्टफोन पर आपको 1.5K रेजोलूशन यहाँ पर दिया गए लेकिन यहाँ पर जो रियल्मी का डिस्प्ले है वो LTPO डिस्प्ले है और गुरिला ग्लास विक्टर्स 2 की प्रोडेक्शन देखने को मिलती है जबकि जो वीवो की यहाँ पर प्रोडेक्शन है वो शौट सेंसेशन ग्लास का यहाँ पर इस्तेमाल करा गया है तो डिस्प्ले दोनों स्मार्टफोन पर आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको स्मार्टफोन का हालेटिंग फीचर है क्योंकि यहाँ पर अगर आपको स्नाप ड्रेकन का सेवन प्लस जेन 3 वाला चिपसेट मिलते है वही वीवो के अगर हम बात करें तो वहाँ पर आपको मिडिया अटेक का डैमेंसिटी 9200 प्लस वाला चिपसेट देखने को मिलते है दोनों काफी जादा पाउरफुल चिपसेट है Realme में आपको 1.5 मिलियन का इंटूडू स्कोर मिलता है जबकि वीवो में 1.6 मिलियन के आसपास देखने को मिलता है तो दोनों परफॉर्मेंस के मामले में आपको निराश नहीं करेंगे लेकिन अगर आप एक पुछोगे ना भाई कौन सा स्लाइकली बेटर है तो आप कह सकते हो Dimensity 9200+, आप कह सकते हो 19-20 का यहां पर आपको फरक देखने को मिलता है कैमराज के अगर हम बात करें तो यहां पर आपको बैक में दोनों में डूल कैमरे का सेटप मिलता है Realme में आपको 50 Megapixel का प्रामरी सेंसर मिलता है तो एक 8 Megapixel का अल्ट्रा वर्डिंगल कैमरा मिलता है जबकि सेल्फी कैमरी के अगर हम बात करें तो Realme में आपको 32 Megapixel मिलता है जबकि वीवो में आपको 50 Megapixel का दिया गये अब कैमरा किसका बैटर रहने वाल है तो सेंसर वाइस अगर आप देखोगे तो डेफिनिटली वीवो का आपको प्रामरी सेंसर भी बेटर देखने को मिलता है और सेल्फी में तो कॉम्पेटिशन ही नहीं है वीवो यहाँ पर हैंड्स डाउन विनर रहने वाल है तो कैमरा डिपार्टमेंट में रियल्मी के कैमरास नो डाउट डीसंड है लेकिन अब वीवो से कमपार्जन करोगे तो थोड़ा यहाँ पर पीछे रह जाते हैं अंड्रोइड वर्जन एंड यूई के अगर हम बात करें तो दोनों में अंड्रोइड 14 आउट अट अट बॉक्स मिल जाता है रियल्मी का फोन रियल्मी यूई पर चलता है जबकि वीवो का स्मार्टफोन यहाँ पर फइंटा च्वेस पर रन करता है सेंसर दोनों स्मार्टफोन पर आपको सारे देखने को मिल जाते हैं इंकुडिंग एंड डिस्ट फिंग अप एंड स्कैनर, फेस अनलोक का फीचर, 3.5 मेटफोन जाएक दोनों फोन में नहीं मिलता है लेकिन दोनों में आपको dual stereo speaker का support दिया गए लेकिन वीवो में यहाँ आपको IP68 का water and dust resistant का feature मिलता है जो कि Realme में missing है battery life के अगर हम बात करें तो दोनों में आपको 55 undamage की battery मिलता है Type-C port के साथ में लेकिन Realme में आपको 120 watt की fast charging का support मिलता है जिबकि वीवो में यहाँ आपको 80 watt की fast charging यहाँ पर दी गई है तो यह दा यहाँ पर दोनों smartphone का full comparison अब आप पुछोगे भाई दोनों में से कौन सा smartphone better है Realme purchase करें या वीवो का smartphone purchase करें तो देखो दोनों smartphone में से कोई भी smartphone बेकार नहीं है 25-30,000 रुपे में one of the best specs यहाँ पर दोनों smartphone प्रोवाइड करा रहे अब बात करते हैं Realme का smartphone किसको लेना चाहिए वीवो का smartphone किसको लेना चाहिए तो Realme का smartphone उनको लेना चाहिए डिस्पले आपको top notch quality का LTPO चाहिए आपको जो glass protection वो भी better चाहिए faster charging का आपको support चाहिए और आपको 2-3,000 चीपर price point पे similar smartphone परचेस करना है तब आप यहाँ पर Realme का smartphone परचेस कर सकते हो और वीवो का smartphone किसको लेना चाहिए तो देखो अगर आप ऐसे डप के user हो मतब 2-3,000 रुपे आपके extra चले जाएंगे लेकिन आपको better features चाहिए जिसे के आपको better यहाँ पर camera's मिल जाते है जब primary sensor हो या selfie camera हो उसी की साथ में IP68 की rating देखने को मिल जाते है जो के यह price point पे बहुत कम brand आपको provide कराते है और आप बो सकते हो slightly better अगर आपको performance चाहिए तब आप Vivo का smartphone देख सकते हो तो cool मिला के देखा जाए तो यह personally आप पे depend करते है अगर आपको better display और वो सारी चीज़ चीज है तो Realme purchase कर लो थोड़ा आपको budget टाइड है 25,000 रुपे के अंदर यह उसके आसपास में phone लेना है तो Realme का best है अंडर 25,000 रुपे में one of the best all-runner smartphone है लेकिन आप budget को बढ़ा सकते हो आप 28,000 से 30,000 रुपे से क्या आप budget को stretch कर सकते हो तो मैं बलूँगा Vivo T3 Ultra smartphone भी काफी solid है अगर camera में आपका थोड़ा बुत requirement जादा है यह दोनों smartphone को लेकिए आपके मन में कोई भी questions है doubts है या queries है मुझे पूछ लाए नीचे comments में तो होब कमसूट्स नहीं होगी और को यह पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्स्राइब कर देना आप मिलता आप सगनी किसी वीडियो में आपके लिए धन्क्यू